नमस्कार दोस्तों, आज हम Cash Credit Loan और term loan के बारे में बात करेंगे। ये दोनों लोन आपके बिजनेस के लिए महत्वपूर्ण हैं, लेकिन इनके उपयोग और विशेषताएं अलग हैं। पहले बात करते हैं Cash Credit Loan की। यह एक शॉर्ट term loan है जिसे मुख्य रूप से रोजमर्रा के खर्चों के लिए उपयोग किया जाता है, जैसे रॉ मटेरियल्स खरीदना या लेबर की सैलरी चुकाना। Cash Credit Loan आपको एक लिमिट में मिलता है, जैसे कि 50 लाख रुपए, लेकिन आप ज़रूरत के हिसाब से इसे उपयोग कर सकते हैं। उदाहरण के लिए, अगर आपने 25 लाख रुपए उठाए हैं तो आपको केवल इसी राशि पर ब्याज देना होगा। इसे 12 महीनों के लिए दिया जाता है और बाद में रिन्यू किया जा सकता है। अब term loan की बात करें। यह एक लॉन्ग term loan है जिसका उपयोग फिक्स्ड एसेट्स जैसे मशीनरी या इमारतें खरीदने के लिए किया जाता है। आप term loan को 15 से 20 साल की अवधि के लिए ले सकते हैं। इसमें आपको हर महीने ईएमआई चुकानी होती है, जिसमें प्रिंसिपल और ब्याज दोनों शामिल होते हैं। Term loan के लिए आपको एक स्थिर व्यवसाय योजना और प्रॉपर्टी मॉर्टगेज करने की ज़रूरत हो सकती है। तो Cash Credit Loan आपके रोज के कामकाज के लिए बेहतर है, जबकि term loan दीर्घकालिक निवेश के लिए उपयुक्त है। अगर आपको इन लोन के बारे में और जानकारी चाहिए तो नीचे दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क करें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। मैं आपके लिए ऐसे ही जानकारी लाता रहूंगा। धन्यवाद।